हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल Hindi Read Duniya पर। आज के इस वीडियो में सीखेंगे email id kaise banate hai। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, email id बनाने के लिए सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है गूगल डॉट कॉम। तो चलिए मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ गूगल डॉट कॉम। इसके बाद दोस्तों आपके स्क्रीन पर इस तरह का पेज दिखाई देगा। यहाँ पर मैं पहले से एक email id लॉगिन करके रखा हूँ। तो चलिए पहले इसको लॉग आउट कर देते हैं। तो दोस्तों इसके बाद आपके पास इस तरह का एक पेज ओपन होगा जहाँ पर आपको यह साइन इन का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो चलिए पहले मैं इसको रिमूव कर देता हूँ इस अकाउंट को, फिर आपको नई प्रोसेस के साथ बताऊँगा कैसे आप बनाते हैं। तो इसको रिमूव कर देते हैं। तो दोस्तों अगर आपने पहले से कोई भी email id नहीं बनाई होगी तो डायरेक्ट इस तरह का पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा create new account, तो यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन आएंगे। यहाँ पर दो ऑप्शन में for myself to manage business, तो यहाँ पर आपको फॉर माई सेल्फ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके पास यह इस तरह का पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आपको first name, last name, user name और पासवर्ड क्रिएट करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर जल्दी से कर देता हूँ। यहाँ पर फर्स्ट नेम, लास्ट नेम डालने के बाद आपको यूज़र नेम सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों यूज़र नेम वही है आपके email id होती है। तो यहाँ पर आपको ऐसा नाम यूज करना है जो पहले से कोई ना यूज किया हो, आपके नाम का कोई भी और भी कोई होंगे जो पहले से बनाकर रखे होंगे, तो इसलिए आपको इसमें कुछ नंबर्स वगैरह को यूज करना है। तो चलिए मैं ट्राई करता हूँ कोई सा नाम। चलिए देखते हैं अभी उपलब्ध है या नहीं। तो दोस्तों यह कोई पहले से लेकर रखा है, तो चलिए इसमें कोई नंबर ऐड कर देते हैं।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं यह ईमेल आईडी अभी किसी ने नहीं लिया है, तो चलिए मैं इसको ले लेता हूँ, रोहित सोनी फॉर डेमो। इसके बाद आपको एक अच्छा सा पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। तो पासवर्ड में आपको नंबर्स, सिंबल और कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर सबको मिलाकर एक अच्छा सा पासवर्ड बना लेना। इसके बाद दोस्तों वही ऊपर वाला पासवर्ड आपको यहाँ पर भी टाइप करना है, तो कंफर्म हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों इस पेज पर आपको मोबाइल नंबर डालना है और अगर आपके पास कोई पुराना ईमेल एड्रेस है तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, नहीं तो ऐसे ऐसे ही खाली छोड़ सकते हैं। इसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ भरना है। तो डेट ऑफ बर्थ में आप अपने हिसाब से कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको एग्जैक्ट भरना है। इसके बाद आपको जेंडर सेलेक्ट करना है। ये सब भरने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरह का एक पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आपको यस I am इन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके पास इस तरह का पेज ओपन होगा प्राइवेसी एंड टर्म्स का। तो आप चाहें तो इसको पूरा रीड कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट आपको यहाँ पर I agree पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका ईमेल अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अभी इसकी प्रोफाइल पिक्चर नहीं लगी हुई है, तो चलिए इस प्रोफाइल पिक्चर लगाने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं एक फ़ोटो का आइकन बना है, यहाँ पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास select a photo from your computer इस तरह का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर क्लिक करके आप कोई फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद आपको सेट ए प्रोफाइल फ़ोटो पर क्लिक कर देना है, तो आपकी प्रोफाइल पिक्चर सेट हो जाएगी। ये देख सकते हैं आपका प्रोफाइल सेट हो गया है। इसके बाद अगर आप email देखना है तो यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ से जीमेल देख सकते हैं। दोस्तों जीमेल और email एक ही है। तो दोस्तों देख सकते हैं फाइनली हमारा ईमेल एड्रेस रेडी हो गया है और यहाँ पर गूगल की तरफ से एक email यहाँ पर आ गया है। तो देख सकते हैं यह हमारा Rohit Soni for demo at Gmail dot com यहाँ पर email बन चुका है।